आज हम इस वीडियो में करेंगे Class 6th Hindi Manjari book का पार्ट छः। पाठ का नाम है Kyon Kyon ladki और इस पाठ की लेखिका का नाम है महाश्वेता देवी। इस पाठ में लेखिका ने एक आदिवासी लड़की के विचारों में जिज्ञासा, जीवन संघर्ष तथा कार्य करने की लगन को रोचक संवाद शैली से प्रस्तुत किया है, क्योंकि वो जो लड़की है वो काफ़ी जिज्ञासु है और बहुत सारे प्रश्न करती है। तो चलिए पाठ पढ़ते हैं। पर क्यों? छोटी सी लड़की थी, वह करीब दस साल की, यानी उस लड़की की उम्र थी दस साल। एक बड़े से सांप का पीछा कर रही थी, उसे बिल्कुल भी डर नहीं लग रहा था। मैं उसके पीछे भागी, उसकी चोटियाँ पकड़ घसीट कर लाई, उस पर चिल्लाई, ना मोइना ना। और उस लड़की का नाम था मोइना। मोइना की उम्र दस साल की थी और वो किसी से डरती नहीं थी, सांप से भी नहीं। यहाँ लेखिका उसकी चोटियाँ पकड़कर घसीट कर लाई थी और उन्होंने उसको रोका भी था। क्यों? उसने पूछा। वो कोई धामन वामन नहीं है, नाग है नाग। तो नाग को क्यों ना पकड़ूं? क्यों? अरे काट लेगा। नहीं, इस बार नहीं। पर क्यों? तो धामन वामन यानी धामन जो होता है सांप की एक जाति होती है। और लेखिका उस पर चिल्लाई कि भैया ये कोई धामन वामन नहीं है, नाग है, अगर तुम उसे पकड़ोगी तो तुम्हें काट लेगा। मैं उसे ऑफिस तक घसीट कर लाई। वहाँ उसकी माँ खीरी एक टोकरी बुन रही थी, यानी वो मोइना को घसीट कर अपने ऑफिस तक ले आई और उन्होंने इनकी माँ से शिकायत करी जिसका नाम खीरी था, जो कि एक टोकरी बुन रही थी। चलो थोड़ा आराम कर लो, मैंने कहा। क्यों? क्यों नहीं, थकी नहीं हो क्या? वो बात बात पे प्रश्न करती थी। मोइना ने सिर हिलाया कि वो थकी नहीं है। बाबू की बकरियां कौन घर लाएगा, और लकड़ी लाना, पानी लाना, चिड़ियां पकड़ने का फंदा लगाना, ये सब कौन करेगा? क्योंकि मोइना तो सारे काम करती थी, बहुत मेहनती थी, काफ़ी लगन थी उसे काम करने में। खीरी ने कहा, यानी मोइना की माँ ने कहा, बाबू ने जो चावल भेजा है उसके लिए उसे धन्यवाद देना ना भूलना, यानी उसके लिए शुक्रिया करना। क्यों? क्यों दूं धन्यवाद उसे? उसकी गौशाला धोती हूँ, हजारों काम करती हूँ उसके लिए। तो मोइना का कहना था कि मैं चावल के लिए बाबू को धन्यवाद क्यों करूँ, क्योंकि मैं भी तो उनके यहाँ काम करती हूँ, न जाने कितने काम वो बताते हैं और मैं करती हूँ। क्या वो मुझे कभी धन्यवाद कहते हैं जो मैं उन्हें कह दूँ?
मोइना अपने काम पर भाग गई। खीरी सिर हिलाती रह गई, यानी उसकी माँ उससे तो बस कहती रह गई और मोइना अपने काम करने चली गई। ऐसा बच्चा नहीं देखा कभी, बस कहती रहती है, क्यों क्यों? तो खीरी जो है वो अपनी बेटी से शिकायत कर रही है उसके लिए कि इसको ना जाने कितने प्रश्न करने होते हैं बात बात पे क्यों क्यों करती है। गांव के पोस्ट मास्टर ने तो उसे क्यों क्यों लड़की का नाम रख दिया है, वो इतने प्रश्न पूछती है। मुझे तो अच्छी लगती है मोइना, इतनी ज़िद्दी है पर एक बात पकड़ ले तो उससे हटती नहीं है, यानी जो करने की ठान लेती है वो करके रहती है। मोइना एक आदिवासी लड़की थी, शबर जाति की। शबर लोग गरीब और भूमिहीन थे, यानी उनके पास भूमि नहीं थी रहने के लिए और वो गरीब थे। पर बाकी शबर लोग कभी शिकायत करते नहीं सुनाई देते थे। सिर्फ मोइना ही थी जो सवाल पर सवाल करती थी। उसे हर बात पर एक सवाल उठाना ज़रूरी लगता था कि भाई ऐसा है तो क्यों है, क्यों मुझे मीलों चलना पड़ता है नदी से पानी लाने के लिए, क्यों रहते हैं हम पत्तों की झोपड़ी में, हम दिन में दो बार चावल क्यों नहीं खा सकते। मोइना गांव के बाबुओं की बकरी चराने का काम करती, पर ना तो वह अपने आप को दीनहीन समझती, ना ही मालिकों का एहसान मानती। वो अपने आप को कहीं से भी कम नहीं समझती थी और वो मालिकों का एहसान भी नहीं मानती थी, क्योंकि उसका कहना था कि जैसे हम उनके लिए काम करते हैं, वो अगर हमें कुछ देते भी हैं तो कौन सी बड़ी बात है। वह अपना काम करती, घर आ जाती और बुदबुदाती रहती, क्यों उनका बचा कुचा खाऊं मैं, क्यों उनका जूठा खाऊं, मैं तो बढ़िया खाना बनाऊंगी शाम को, हरे पत्ते, चावल, केकड़े और मिर्ची वाला, और सारे घर वालों के साथ बैठकर खाऊंगी। यानी मैं तो बढ़िया खाना बनाऊंगी और मिलकर खाऊंगी, मैं क्यों रूखा सूखा खाऊं। वैसे शबर लोग आमतौर पर अपनी लड़कियों को काम पर नहीं भेजते हैं, पर मोइना की माँ एक पैर से लंगड़ाती थी, अपाहिज थी, इस कारण मोइना को काम पर जाना पड़ता था। वह ज़्यादा चल फिर नहीं सकती थी। उसके पिता दूर जमशेदपुर काम की तलाश में गए हुए थे। उसका भाई गौरव जलाऊ लकड़ी लाने जंगल जाता था। उसके भाई का नाम गौरव था। सो मोइना को ही काम पर जाना पड़ता था। उस अक्टूबर में मैं समिति के साथ वहाँ पूरा एक माह रुकी। लेखिका बताती हैं कि वो पूरे एक महीने तक समिति यानी जो कम्युनिटी है, कमिटी होती है, वहाँ पर वो पूरा एक महीना रुकी। एक सुबह मोइना ने घोषणा, घोषणा होता है ऐलान करना, ज़ोर से अपनी बात को कहना, कि वो समिति वाली झोपड़ी में मेरे साथ रहेगी, यानी लेखिका के साथ रहेगी। उसकी माँ खीरी ने कहा बिल्कुल नहीं। तो उसने कहा क्यों नहीं, इतनी बड़ी झोपड़ी है, एक बुढ़िया को इत-, कितनी जगह चाहिए, तुम्हारे काम का क्या है वहाँ पर।
अरे काम के बाद आया करूँगी माँ। और वह एक जोड़ी कपड़े और नेवले के बच्चे लिए आ पहुँची। नेवले का बच्चा छोटा सा था उसको। वह बस जरा सा खाता और बुरे सांपों को दूर भगा देता। उसने कहा, अच्छे वाले सांपों को मैं पकड़कर माँ को दे देती थी। हमारी समिति की शिक्षिका, समिति यानी जो कमेटी थी, उसमें जो टीचर थी जिनका नाम था मालती बोनाल, ने मुझसे कहा, आप तो तंग आ जाएँगी इसकी क्यों क्यों सुनते हुए। और वाकई वह अक्टूबर ऐसा बीता कि पूछो मत, क्यों मुझे बाबू की बकरियाँ चुरानी पड़ती हैं? उसके लड़के खुद ही कर सकते हैं, मछलियाँ बोल क्यों नहीं पाती हैं? और मोइना ने लेखिका से इतने प्रश्न पूछे कि उनके क्यों क्यों सुनते ही पूरा अक्टूबर यूँ ही बीत गया चुटकियों में। अगर कई सारे तारे सूरज से भी बड़े हैं तो वह इतने छोटे क्यों नजर आते हैं? और हर रात को तुम सोने से पहले किताब क्यों पढ़ती हो? क्योंकि किताबों में तुम्हारी क्यों क्यों के जवाब मिलते हैं। <laughs> लेखिका ने उसका उत्तर दिया, क्योंकि वो इतने सारे प्रश्न करती थी कि सूरज जो है वो दिखाई पड़ता है पर तारे बड़े होने के बाद भी छोटे नज़र आते हैं, रात को सोने से पहले लेखिका किताब क्यों पढ़ती है? तो इसका जवाब लेखिका ने कहा कि भैया मुझे तुम्हारी क्यों क्यों के जवाब जो देने हैं। इस एक बार मोइना चुप रही, पता नहीं उस समय वो क्यों चुप हो गई। उसने कमरा ठीक ठाक किया, रंगन के फूलों वाले झाड़ को पानी दिया, नेवले को मछली दी। फिर उसने कहा, मैं पढ़ना सीखूँगी और अपने सारे सवालों के जवाब ढूंढ निकालूँगी। ये उसने तय किया कि अब वो पढ़ेगी और दूसरों से पूछने की बजाय अपने सवालों के जवाब खुद ही ढूंढेगी। जो जो वो मुझसे सीखती वह बकरियाँ चराते समय दूसरे बच्चों को बताती। कई तारे तो सूरज से भी बड़े हैं, सूरज के पास हैं, इसलिए बड़ा दिखता है। मछलियाँ हमारी तरह बातें नहीं करती, मछलियों की अपनी भाषा है जो सुनाई नहीं देती। तुम्हें पता है पृथ्वी गोल है। ये सारी जानकारी, ये जिज्ञासा वाली बातें वो अपने साथ अपने साथियों को बताती थी। एक साल बाद जब मैं उस गाँव में दोबारा पहुँची, लेखिका कहती हैं कि एक साल के बाद मैं जब दोबारा वहाँ पहुँची तो सबसे पहले सुनाई दी मोइना की आवाज़, स्कूल क्यों बंद है? समिति के स्कूल के अंदर एक ममियाती बकरी को अपने साथ घसीटते हुए उसने मालती को ललकारा, क्या मतलब है तुम्हारा क्यों बंद है? मैं भी क्यों ना पढ़ूं? तो तुम्हें रोक कौन रहा है? पर कोई कक्षा ही नहीं लग रही, स्कूल पूरा हो चुका, क्यों?
तुम जानती हो मोइना, मैं सुबह नौ से ग्यारह बजे तक कक्षा लगाती हूँ। मोइना ने पाँव पटक कर कहा, तुम समय बदल क्यों नहीं सकती? मुझे बाबू की बकरियाँ चरानी होती हैं सुबह। मैं तो सिर्फ़ ग्यारह बजे के बाद ही आ सकती हूँ। तुम पढ़ाओगी नहीं तो मैं सीखूँगी कहाँ से? मैं बूढ़ी माँ को बता दूँगी कि बकरी चराने वाले या गाय चराने वाले हम में से कोई भी नहीं आ सकेगा, अगर स्कूल का समय नहीं बदला तो। तो वो चाहती थी कि स्कूल का समय बदल दिया जाए, क्योंकि उसे काम करते ग्यारह बज जाता था और जो कक्षा है वो ग्यारह बजे तक ही लगती थी। तभी उसने मुझे देखा, यानी मोइना ने लेखिका की तरफ़ देखा, अपनी बकरियाँ लेकर भाग खड़ी हुई। शाम को मैं मोइना की झोपड़ी पर गई। चौके की अंगार के पास मज़े से बैठी मोइना अपनी छोटी बहन और बड़े भाई को बता रही थी, एक पेड़ काटो तो दो पेड़ लगाओ, खाने से पहले हाथ धो लो, जानते हो क्यों? पेट दर्द हो जाएगा अगर नहीं धोगे तो, क्योंकि जो गंदगी है वो पेट में चली जाएगी। तुम कुछ नहीं जानते हो। क्यों? क्योंकि तुम समिति की कक्षा में नहीं जाते, वहाँ अच्छी अच्छी बातें सिखाई जाती हैं। तुम्हें क्या लगता है, गाँव में जब प्राइमरी स्कूल खुला तो उसमें दाखिल होने वाली पहली लड़की कौन थी? मोइना। मोइना ने बड़े अपने उत्साह से कहा कि वहाँ की पहली लड़की मैं थी। मोइना अब अट्ठारह साल की है। वह समिति के स्कूल में पढ़ाती है। अगर तुम उसके स्कूल के पास से गुजरो तो निश्चित ही तुम्हें उसकी बेचैन आवाज़ सुनाई देगी। आलस मत करो, सवाल करो मुझसे, पूछो क्यों मच्छरों को ख़त्म करना चाहिए, क्यों ध्रुव तारा हमेशा उत्तरी आकाश में ही रहता है। और दूसरे बच्चों को भी अब वो सिखा रही है पूछना कि ये होता है तो क्यों होता है, क्योंकि जब तक हम जानेंगे नहीं तब तक हम आगे सीखेंगे कैसे, दूसरों को बताएँगे कैसे। वैसे मोइना को पता नहीं है कि मैं उसकी कहानी लिख रही हूँ। अगर उसे बताया जाए तो कहेगी क्यों, मेरे बारे में ही क्यों। तो ये तो हो गई कहानी, और ये एक ऐसी कहानी थी जिसमें एक लड़की है जो जिज्ञासु है और अपने सारे सवालों के उत्तर जानना चाहती है अपने बड़ों से। और जब एक दिन वो ये ठान लेती है कि वो पढ़ेगी और अपने सवालों के जवाब खुद ढूंढेगी। और इस पार्ट के प्रश्न उत्तर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। आपको पसंद आया हो तो लाइक का बटन दबाइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe my channel for new updates. और थैंक यू सो मच.
पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।